प्रक्राण चो लेखन जाली नो रही लेखक परिजाए बार दोस्तो लेखन जाली नो रही ए लोक कथाना लेखक प्ष्डी जोरावर सीह जादव छे तेमनो वतन धन्दुका तालुकामा आवेलू आकरू गाम छे तेमनो जन्म 10 मी जानिवारी 940 मा थयो हतो बाल दोस्तो आ लोक कथाना लेखक्ष्डी जोरावर सींजी ने लोक सहित्यक्षेत्रे शंशोधन अने संपाधन मां विद्यार्थी काल्थी जरा सतो तेमने मरद कसुम्बल रंग चड़े, आपना कस्बीयो, मरदाई माथा साटे अने लोक जीवनना मोती जिवा पुस्तको लख्या छे तेमना तमाम पुस्तको लोक कथा, लोक जीवन अने लोक संस्कृतीने स्पर्ष्टा विविद्विशयो साथे लखाया छे गुजरात अने सवराष्ट्रना सिमाडाने अडीने भाल अने कनेर पंथक पागडीप ने पत्रायला छे कुद्रतनी अमी द्रश्टी ओची होवाने कारणे एना माटे आदिकाल थी एक कहवत कहवाती आवी छे कपाल मा ओगे वाल तो भाल मा ओगे जाड इटले के भाल प्रदेश मा वर्सादो छो अने जमीननी विशेष्टाने कारणे जम कपाल मा वाल उगता न थी तेम भाल मा ज़ाड जोवा मलता न थी आवी ज़ाड पान विनानी वैरान एटले के साव उजड धरतीने मा थे कबूतरना माला जेवू नानुएवू गामडू गाम छे गाममा राजपूत दरबार कणबी भरवाड अने वसवाया वरणना 501 खोरडा छे खोरडा एटले घर अहीं गाममा जुदी-जुदी गनाती ना लोको रहता हता 21 खोरडा वाणिया ब्राम्मन ना छे उनालो धर्ती पर्थी उचाळा भरवा मांडे चोमासाना पगरण मंडाय अने भारे वर्सात तथा वाजपूत थी गाडा मारक बंद थई जाय छे बाल दोस्तो अहीं लेखके उनालों धर्ती पर्थी उचाला भर्वा मांडे अने वाजडी थी गाणा मारक बंद थई जाय एम कही बतावी ने लोक सहित्यनों सुन्दर प्रयोक कर्यों छे लेखक कहे छे उनालों जाय छे अने च्वामासू आवे छे त्यारे वाजडी थी गाणा मारक बंद थई जाय छे मौर्य गाम ना खेडू तो तालू का मथके हटाणू करवा जता अने त्रोण चार महिना चाले एटली जीवन जरुरियात नी खेती नी अने घर वप्राश्नी सटर पटर चीज जनसोनी खरिदी करी घर मां संगरी रागता ए समय नी वाद छे मैनत मजूरी करी बै पांदड़े थायेला कहल संग गाडू जोडी ने धन्दू के हटाणू करवा गया छे सुलेमान घांची नी घाणिये थी बैत्रों डबात तलना तेलना मोदी नी दुकाने थी देशी गोलनी भेलियू दाल चोखा मीठू मर्चा लसन डुंगली अने बटेटाना कोथला ने बिजू आगुपाचू खरीद करी गाडा मा मुक्यू रांटवानो भरडो दैने गाडू गामना मारगे वहतू कर्यू त्या बै मण कपाशियानो कोथलो माथे मुकी ने पवन्ना वंटोलियानी जेम वह आवता हरक्चन शेठे साध दिधो ए कहसंग भाई गड़ी साथ बड़दियाने तानी जालो ने आ कपाशियानो बाचकू गर लगी लेता जाओने हरक्चन सेठ बड़दियाना गजा उप्रांत नो भार गाडा मा भर्यो छे इमा तमारो कपाशियानो कोथलो क्या थी हाल से भाई साब कपाशिया भरे कोठी थोड़ी जफाटी जाए बला तहीने आटलू बाचकू लेता जाओ हरक्चन सेठ गाम्मा हाटडी माडी ने बेठा छो तो माल लई जावा आगवू गाडू भाड़े करी लेता हो तो नरी वाणिया विद्याज वापरो छो भाईला आज तो हाटनी खरीदी काए नोती वाईदना पड़ी का लेवा आवे ओतो पन त्यू के घरे गाए वियाए वी छे ने अहीं सुधी आवे ओशू तो लावने कपाशियानू बाचकू नाखतो जाओ गाडा वाडा कोई ने कोई अरीना लाल मली रह शे सेठिया तमे नेवाना पाणिये हाथ दोओ छो ने काए मफत्य कोण लई जाए कोक दी नाणा भीड हो आई ने उचीनू उधार लेवा आविये त्यारे तो हाटडिये थी हेठा उतारी दो छो इसांब्रे छे उल्यू कहे छे ने के आपने वेहत नमिये तो कोक हाथ नमे समझेया कहल संग भाई उधार तो आखी हाटडि दै देवी पन वकचर चो अपणा चोखा करवा जोवी ने त्रोण त्रोण वर लगी नाणा भरो नई ने ओगराणी करिये त्यरे आखो काड़ो इम आलतु अशे अमारे आगल पेच्छे ने आ सांब्री ने कहल संगे मनमा गांठ वाली के वाणियो आज मांड गाये चड़ेो छे हिंग तेल हमणा का फाटी ने धुवाडे वैगयो छे गाम्मा कोई निये शरम भरतो न थी आज इने धोले दाडे तारा नो बताडू तो मारू नाम कहल संग नई गाडा ढूकडो आवी ने हरक्चंद वाणियो गाडामा कोथलो नाखवा जाय छे त्या तो बलदोने डचकारो करी कहल संगे गाडू हांकी मुक्यू मौर्य गाडू ने वाहे हरक्चंद शेट बजार सौसर्वा थैने छे गामनी भागोले आव्या शेटिये राड्य पाडी एई कहल संग भाई गडिवार बलदोने तानी जालोने माते अढ़ी बेमन भार छे इतो जुओ सुह करू सेट आ संध्या बलद्या बवू पाणी आडा छे घर बनी वेहता थिया पचि तानी जाले रहता नती एम कहता कहल संगे गाम भणी गाडू हांकी मुक्यू हरक चंद शेट ढीला पगे ने विला मौढे करामती कहल संग ना गाणा ने जतू जोई रहा बलद्य तानी जाले रहता नती इवेन चतुर वाणियाना मनमा क्या इसुदी घुमरियो लई रहा एम ने भीत सौसर्वू सुझू के कहल संगे नरातार दांडाई करी छे पच्छी एमना थी बबडी जवायू माला राजपूते करी जे ने काई कपास यानो कोथलो माथे लईने हरक चंद भांगे इलपगे बजार मा पाचा गया पण मदारी ना करंडिया मा साप जेम गुचलू वाली ने पड़ियो रहे एम आ वात एमना लमणा मा रही गई एवामा कुदरत ने करवू ने कहल संग ना बापू गुजरी गया गाममा कोई भणेलू ना मले कोईनो कागल आव्यो होई तो हरक चंद नी हाटे वंचावा जवू पड़तू उजड गाममा एरंडो प्रधान गामा खु अंगुठा छा पेटले हरक चंद नो भाव पुछाए कोईना दस्तावेज लखवा होई खातू पाडवू होई के सारा भला आवसरे कंकोत्री लखवी होई के माठा प्रसंगे कागल लखवा होई तो हरक चंद शरंम ना मार्या काम करी देता। कहल संगे हरक चंद शेठने बेहाज जोडी ने काळो त्रीना कागल लखवा बोलाव्या। शेठने मनमा थायू के तेदी तो बापुना बलद्या तांणी ज़ल्या रहता नो ता। ने आज ए मेलाना कागल लखवा बोलावे छे। ठीक लागमा आव्या छे। आज इने भालिये नौ भराविदो तो मारू नाम हरक चन्न नई। आम विचारी ने शेठ कागल लखवा बैठा। कहल संगे एमना बापुनू कारज पांचमनू राखेलू। शेठी आये थोड़ा कागल पांचमना, थोड़ा छटना, थोड़ा सातम, आठम अने नौमना तथा थोड़ा दसम अग्यारसनी तीथीना लखी ने जावादी धा। पचितो भाई एक दिवसनू कारज अतू इल लगातार सात दिवस चालियू। ओल्या जाए ने ओल्या आवे, ओल्या जाए ने ओल्या आवे। कहल संगना कुटुम वाणा संधाय विचार मा पड़ी गया। के महाळू आ चमनू वेतराणू छे। अल्या बेडाना कागल कोनी पाहें लखाव्याता। कागल तो हरक्चन सेठे लखी दीधा हाता। इतो डायू मनेक छे, यूठी ने आवी बूल ना करे हो। सेठिया ने बुलावी ने पूछो, तो खबर पड़े ने। आतो खमती दर खोरडू छे, पन कोई मोडा पातला मानाहनू खोरडू होई तो खेतर वेचवा वारू आवे के बीजू कहाई। हरक्चन शेठ ने तेडू मोकल्यू, हातमा धोतियानो छेडो जाली, काने लांबी लेखन खोसी, माथे राती पांचाली पागडी अने पगमा मूझडी पहरी, शेठ कहल संगना फढ़िये आव्या। सव पूछुआ लाग्या, अरक्चन भाई आच चमनू बफाडू छे। शेठी आए ठावकू मो करी, माणडी ने वाद करी। चांबलो भाईयो, वरदी मोर्यानी वाद छे। कहल संग भाई दंदू के आटानू करी, गाडू लईने गाम्मा आवता आता। इवक्ते बजार सौसरो, हुँ कपाशियानो कोथळो लई, इमना गाडामा मुक्वा गयो, ते दी इमना पाणियाला संधिया बढ़दो जाल्यानो ता रिया। इम इमना बापुना कारच ताने कागल लगता लगता मारी लेखन जाली नो रही। बढ़ तानी जाली खम माने तोने। थरक चंदशेट। मृत्यू तो वैलू मडू सहु कोईनू आववानू छे। पण मौतनो मलाजो जालवामा आपणी मान साई छे। एपची संधाये कहल संगने पन ठपको आपयो। शरमनी मारी एमनी आखो बहुँखोतरवा मान्डी। वाध्यकान ने आव्यसान। ते दी थी कहल संगनी अकलनू तालू उगडी गय। आजनी घडी नेकाल लोदी। झाल झाल हव़ झाल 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 झाल